हेलो दोस्तों, Mkn Academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए HPCL की एक लेटेस्ट अपडेट लेकर के आया हूं। और दोस्तों ये जो अपडेट है वो APPRENTICESHIP के नए रिक्वायरमेंट की है, यानी कि दोस्तों HINDUSTAN PETROLIAM CORPORATION LIMITED। तो दोस्तों इसमें जो है एक नया जो है रिक्वायरमेंट जारी किया गया है APPRENTICESHIP का। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको किस तरह से इसमें जो है फॉर्म अप्लाई करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इस वीडियो को अपने जितने भी सोशल मीडिया ग्रुप है उनमें शेयर करना है, साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक करना है और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है वो कल जारी हुआ था। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर ये जो नया APPRENTICESHIP का जो रिक्वायरमेंट जारी किया गया है, तो दोस्तों ये जो है engagement of graduate APPRENTICESHIP engineering, यानी कि दोस्तों जो ग्रेजुएट APPRENTICESHIP है उसका नया रिक्वायरमेंट जारी किया गया है। और दोस्तों इसके लिए इंजीनियरिंग की जो डिग्री है वो आपके पास में होनी चाहिए, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो फॉर्म है वो अगर आपको अप्लाई करना है तो आपके पास में इंजीनियरिंग की जो डिग्री है वो होनी चाहिए। अब दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है वो कल यानी कि 22/11/2021 से जो है जारी किया गया था और दोस्तों कल से ही इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो भरने शुरू हो चुके हैं। और दोस्तों ये जो फॉर्म है वो आप 6 दिसंबर 2021 तक जो है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसमें कौन-कौन से जो है अभ्यर्थी है वो इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आप एक तरफ जो डिस्क्रिप्शन है वो देख सकते हैं, साथ ही दोस्तों एज लिमिट देख सकते हैं और दोस्तों एक तरफ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो बताया गया है और दोस्तों जो मंथली जो सैलरी है वो यहाँ पर बताई गई है। तो दोस्तों यहाँ पर जो ग्रेजुएट APPRENTICESHIP इंजीनियरिंग है उसके लिए यहाँ पर नया रिक्वायरमेंट जारी हुआ, जिसमें दोस्तों civil, mechanical, electrical, electrical and electronics, electronics and telecommunication और इंस्ट्रूमेंटेशन और कंप्यूटर साइंस आईटी। तो दोस्तों ये अभ्यर्थी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो भी अभ्यर्थी 18 से 25 साल के मध्य है वो इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकता है। और दोस्तों ये जो आपकी एज है वो 22 नवंबर 2021 तक यहाँ पर जो है काउंट की जाएगी। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो एस सी एस टी के जो अभ्यर्थी उन्हें 5 साल की छूट दी गई है और दोस्तों ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के अभ्यर्थी को यहाँ पर 3 साल की छूट दी गई है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर 10 साल की जो छूट है वो पीडब्ल्यूबीडी के कैंडिडेट को दी गई है। और दोस्तों किसी भी श्रेणी का अभ्यर्थी है, चाहे वो जनरल का है, चाहे एस सी एस टी का है, चाहे वो ओबीसी का है, अगर दोस्तों वो पीडब्ल्यूबीडी का कैंडिडेट है तो उसे यहाँ पर 10 साल की छूट दी गई है। अब दोस्तों यहाँ पर जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो आपके पास में जो है इंजीनियरिंग की जो डिग्री है वो होनी चाहिए, जिसमें मैंने आपको इस तरह बता दिया और दोस्तों सेम ही यहाँ पर बताया गया है। तो दोस्तों अगर आपके पास में ये है तो दोस्तों आप इसमें फॉर्म अप्लाई करें। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपके पास में ये जो सर्टिफिकेट है वो दोस्तों 60% से ऊपर यानी कि पास किया हुआ होना चाहिए। और दोस्तों जो भी अभ्यर्थी S C, S T, P W B D category के अभ्यर्थी हैं तो दोस्तों उनके यहाँ पर जो है 50% से ऊपर का जो है पास किया हुआ जो यहाँ पर सर्टिफिकेट है वो चलेगा। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो भर्ती है वो केवल जो भारत के अभ्यर्थी हैं वो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों जो अभ्यर्थी यानी कि जिन्होंने 1/1/2020 के बाद में अपना जो इंजीनियरिंग का जो ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तो दोस्तों वो ही इसमें केवल फॉर्म अप्लाई कर सकता है। यानी कि दोस्तों इसमें जो है फ्रेशर अभ्यर्थियों को यहाँ पर लिया जाएगा। अन्यथा दोस्तों जो पुराने अभ्यर्थी जिन्होंने यहाँ पर जो इंजीनियरिंग की जो डिग्री कर रखी है वो इसमें फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। वहीं दोस्तों आपको इसमें जो फॉर्म है वो ऑनलाइन अप्लाई करना है। और दोस्तों आपका इसमें जो सिलेक्शन है वो किस तरह से किया जाएगा, तो दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करना है। फॉर्म अप्लाई करने के बाद में दोस्तों आपको जो है यहाँ पर इंटरव्यू के लिए जो है शॉर्टलिस्ट करके बुलाया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर जो इंटरव्यू की जो डेट है वो यहाँ पर बताई गई है कि जो आपका जो इंटरव्यू है यानी कि जो टेंटेटिव जो डेट है वो जनवरी 2022 यहाँ पर बताई गई है। यानी कि दोस्तों इंटरव्यू के लिए जो अभ्यर्थियों को है जनवरी 2022 के मध्य यहाँ पर बुलाया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों मैंने आपको ये बता दिया है कि इसकी ये जो फॉर्म है वो ऑनलाइन अप्लाई करना है। और दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको किस तरह से फॉर्म भरना है, तो दोस्तों यहाँ पर जो है पूरी जानकारी दी गई है कि किस किस स्टेप में आपको जाना है और कहाँ कहाँ किस बटन पर जाकर के आपको ये जो फॉर्म है वो भरना है। तो दोस्तों आप इस तरह से यहाँ पर जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये जो वीडियो वो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। साथ ही दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ।